दोस्तों, जब भी हम एक डेस्कटॉप या लैपटॉप अगर हम परचेज कर रहे हैं या अगर हम एक पीसी असेंबल कर रहे हैं तो हमारे मन में एक सवाल जरूर होता है, i3, i5 या i7। आप वीडियो देखते रहिए और आपको आपके सवाल का जवाब मिल जाएगा। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं टेक्निकल गुरुजी। चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, हम जब भी एक नया लैपटॉप या डेस्कटॉप लेते हैं तो हमको देखने को मिलता है कि उसमें i3 भी है, i5 है, कुछ में कुछ में i7 है। फिर हम बात करते हैं जनरेशंस की, तो 4th generation, 5th generation, 6th generation वगैरह वगैरह। दोस्तों, सबसे पहले हम बात करते हैं जनरेशंस की। तो देखिए, इंटेल हर साल एक नई जनरेशन लॉन्च करता है अपने प्रोसेसर्स की, और जनरेशन का मतलब ये है कि वो जिस टेक्निक का यूज कर रहा है उनकी मैन्युफैक्चरिंग में, अपने प्रोसेसर्स की मैन्युफैक्चरिंग में, तो वो टेक्निक कितनी अच्छी है और कितनी छोटी है। एक नॉर्मल प्रोसेसर के अंदर करोड़ों अरबों छोटे छोटे ट्रांजिस्टर लगे होते हैं। अब वो एक ट्रांजिस्टर का साइज कितना छोटा है वो इंटेल हर साल ये बताता है। वो जितना छोटा होगा उतना एफिशिएंट होगा, उतना फास्ट होगा, उतनी कम पावर कंज्यूम करेगा। अभी जो इंटेल यूज करता है लेटेस्ट वो है 14 नैनोमीटर। कुछ साल पहले ये 20 नैनोमीटर थी, उससे कुछ साल पहले ये 28 नैनोमीटर थी, उससे पहले 40, 100, 150 तक भी थी। तो धीरे धीरे पिछले 15-20 सालों में हर साल वो छोटा करते करते अभी वो 14 नैनोमीटर का जो ट्रांजिस्टर वो बनाता है और ओवरऑल आपको एक अच्छा प्रोसेसर देखने को मिलता है। तो अगर मैं आपसे बात करूं कि 4th generation अच्छा है या 5th generation अच्छा है, तो ऑब्वियसली इसके अंदर कोई डाउट नहीं है, जो लेटेस्ट जनरेशन होगी वो आपको अच्छी मिलेगी, एफिशिएंसी आपको अच्छी मिलेगी, आपका जो पावर कंजम्पशन है वो भी कम होगा और आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। अब दोस्तों हम बात करते हैं i3, i5, i7 की। तो देखिए, नॉर्मल कंज्यूमर मार्केट में इंटेल ने अपने प्रोसेसर्स को 3 कैटेगरी में डिवाइड किया है। i3 जो है वो सबसे बेसिक है। पेंटियम और सेलरॉन की मैं एक बात एक बार अभी नहीं करता हूं, उनको एक बार मैं छोड़ देता हूं। i3 के बारे में अगर मैं आपको बताऊं तो देखिए, ये आपको डुअल कोर प्रोसेसर मिलता है, चाहे आप लैपटॉप के लिए लें चाहे आप डेस्कटॉप के लिए लें, आपको ये डुअल कोर मिलेगा। इसमें आपको हाइपर थ्रेडिंग इनेबल्ड मिलती है, यानी कि जो आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इसको देखेगा एक क्वाड कोर प्रोसेसर की तरह से और इसको थोड़ा अच्छे से जो है वो यूज कर पाएगा। अभी आपको i3 के बहुत सारे मॉडल्स देखने को मिलते हैं, मान लीजिए 4130, 4220 एटसेट्रा एटसेट्रा। अब ये क्या होते हैं कि जैसे जैसे आपको मॉडल्स अलग अलग देखने को मिलते हैं, इनकी जो क्लॉक स्पीड है वो अलग अलग होती है, यानी कि इनकी जो फ्रीक्वेंसी है, कुछ है मान लीजिए 2.1 गीगाहर्ट्ज, कोई है 2.3, कोई है 2.5 वगैरह वगैरह। उसके अलावा एक मेमोरी होती है जिसको हम बोलते हैं कैश। वो मेमोरी इसके साथ में लगी होती है प्रोसेसर के साथ में, वो बहुत छोटी होती है, 2 MB, 3 MB, 5, 6, 8 MB तक होती है। वो जो मेमोरी है वो जैसे जैसे आपका मॉडल नंबर बढ़ता रहता है, जैसे जैसे आप एक अच्छा वर्जन लेते रहते हैं, वैसे वैसे आपको ज्यादा देखने को मिलती रहती है। ये कैश क्या होती है ये इसके बारे में मैं एक अलग से वीडियो बनाऊंगा, लेकिन आप ये मानिए कि ये जितनी ज्यादा है आपके लिए उतनी अच्छी है। तो आप ये देख सकते हैं प्रोसेसर चूज करते टाइम कि आपकी जो सीपीयू की स्पीड है वो कितनी है, उसकी जो कैश मेमोरी है वो कितनी है, और इसके अकॉर्डिंग आप इनको आराम से कंपेयर कर सकते हैं। दोस्तों, अब हम बात करते हैं कि आपके लिए i3 कहां पे काम आएगा। तो देखिए, अगर आप एक नॉर्मल ब्राउजिंग करते हैं या अगर आप एक लैपटॉप परचेज करते हैं नॉर्मल इंटरनेट वगैरह के लिए या वर्ड एक्सेल पावर पॉइंट वगैरह के लिए, या अगर आप डेस्कटॉप के अंदर भी नॉर्मल इस तरह के टास्क करते हैं, या अगर आप गेमिंग भी करते हैं हल्की फुल्की और अगर आपने डेडिकेटेड ग्राफिक्स कार्ड भी लगाया हुआ है, तो आपके लिए i3 more than enough है। आपको i5 या i7 में इन्वेस्ट करने की जरूरत नहीं है, i3 आपको ऑल इन ऑल एक अच्छी परफॉर्मेंस दे देगा। दोस्तों फिर हम बात करते हैं i5 की। तो देखिए इसके अंदर आपको दो वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं। जो लैपटॉप्स में काम में आता है i5 वो होता है डुअल कोर, जो डेस्कटॉप्स में काम में आता है, बड़े कंप्यूटर्स में जो काम में आता है वो होता है क्वाड कोर। अगर जो डेस्कटॉप वाले की बात करूं तो उसके अंदर हाइपर थ्रेडिंग इनेबल्ड नहीं होती है। जो लैपटॉप वाला होता है उसके अंदर आपको हाइपर थ्रेडिंग देखने को मिलती है। इसका मतलब जो दो कोर का प्रोसेसर है OS उसको चार कोर की तरह दिखेगा। अब ये जो प्रोसेसर है ये थोड़ा सा बेहतर है i3 के comparison में। आपको इसमें जो कैश मेमोरी है वो थोड़ी ज्यादा मिलती है, आपको इसकी जो स्पीड है वो थोड़ी सी ज्यादा मिलती है और जो परफॉर्मेंस है वो भी आपको अच्छी देखने को मिलती है। तो i5 आप यूज कर सकते हैं अगर आप गेमिंग कर रहे हैं। आपने ऑब्वियसली ग्राफिक्स कार्ड तो साथ में लगाया होगा डेडिकेटेड, तो गेमिंग वगैरह पर्पज के लिए और थोड़े से हैवी टास्क के लिए, जैसे मान लीजिए अगर आप टैली वगैरह यूज करते हैं ज्यादा, अगर आप आपने फोटोशॉप वगैरह भी यूज कर रहे हैं तो उस केस में आप i5 को यूज कर सकते हैं। ये एक अच्छा प्रोसेसर है और आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। दोस्तों फिर हम बात करते हैं i7 की। तो देखिए i7 जो है वो इंटेल का कंज्यूमर मार्केट के लिए बेस्ट अवेलेबल प्रोसेसर है। इसमें आपको तीन वेरिएंट मिलते हैं। जो लैपटॉप्स में लगा होता है वो डुअल कोर भी हो सकता है, जो स्लिम अल्ट्रा बुक्स होती हैं, और क्वाड कोर भी हो सकता है, जो जैसे मैकबुक प्रो है या कुछ जो हैवी लैपटॉप्स हैं एलियनवेयर वगैरह उनमें। जो डेस्कटॉप्स में आपको मिलता है वो या तो आपको क्वाड कोर मिलेगा या आपको ऑक्टा कोर मिलेगा। i7 में आपको हाइपर थ्रेडिंग देखने को मिलती है, जिसकी मदद से OS जो है वो इसको डबल कोर्स देखेगा एक तरीके से, कि इसके अंदर जो जितनी कोर्स है उससे दुगनी कोर्स है और ज्यादा एफिशिएंसी से वो जो काम है करवा पाएगा। i7 में आपको कैश भी काफी ज्यादा देखने को मिल जाती है, आपको 8 MB तक की मेमोरी मिल जाती है। अब ये क्या होती है कैश, वो तो मैं आपके लिए एक अलग सी वीडियो में बताऊंगा, लेकिन आप इतना मानिए कि जितनी ज्यादा होगी उतनी अच्छी होती है और आपको परफॉर्मेंस भी उतनी अच्छी देखने को मिलती है। तो i7 आपके लिए काम में आ सकता है अगर आप एकदम हाई एंड काम कर रहे हैं, अगर आप एकदम बहुत ही high end audio video rendering कर रहे हैं, अगर आप 3D graphics को यूज कर रहे हैं, अगर आप बहुत ही एकदम अल्ट्रा हाई एंड अगर आप गेमिंग करना चाहते हैं, तो ऐसे केस में आपको i7 लेना चाहिए। अब दोस्तों हम बात करते हैं ओवरक्लॉकिंग की। तो देखिए ओवरक्लॉकिंग का मतलब यह है कि आप अपनी मर्जी से आपके प्रोसेसर की जो स्पीड है, जो उसकी फ्रीक्वेंसी है, आप उसको बढ़ा रहे हैं। यानी कि मान लीजिए अगर आपका जो प्रोसेसर था वो 3.5 गीगाहर्ट्ज का था, तो आप उसको बढ़ा के 3.8 कर रहे हैं या 4 कर रहे हैं वगैरह वगैरह। अब ये आप सभी प्रोसेसर्स के साथ में नहीं कर सकते। इंटेल ने अपने प्रोसेसर्स को एक अलग तरीके से कैटेगराइज किया है। जिन भी प्रोसेसर्स के मॉडल नंबर के आखिरी में आपको K लिखा हुआ दिखाई देता है, इसका मतलब ये कि आप उस प्रोसेसर को अगर आपके पास में कंपैटिबल मदरबोर्ड है तो आप उसको ओवरक्लॉक भी कर सकते हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि आप 2 गीगाहर्ट्ज के प्रोसेसर को ओवरक्लॉक करके 8 गीगाहर्ट्ज कर देंगे। आप उसको धीरे धीरे 0.2 0.3 गीगाहर्ट्ज बढ़ाते बढ़ाते एक जहां तक आपको स्टेबल परफॉर्मेंस मिलती है आप वहां तक उसको ओवरक्लॉक कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको एक अच्छी कूलिंग की जरूरत भी होगी। दोस्तों फिर हम बात करते हैं कि ये कैसे पता लगाएं कि जो जनरेशन है वो कौन सी है, थर्ड है, फोर्थ है, फिफ्थ है। तो देखिए जो इसकी नेमिंग स्कीम है i3, i5, i7 की बहुत ही सिंपल है। मान लीजिए एक प्रोसेसर है 4770, एक प्रोसेसर है 5770। अब जो पहला नंबर है आप सिर्फ उसको देखिए तो 4770 जो है वो एक फोर्थ जनरेशन का प्रोसेसर है, 5770 जो है वो एक फिफ्थ जनरेशन का प्रोसेसर है। तो आप कभी भी एक लैपटॉप या कंप्यूटर लेते हैं तो आप सिर्फ i3 i5 मत देखिए, आप ये भी देखिए कि ये कौन से जनरेशन का है, उसके अकॉर्डिंग आपको बैटरी लाइफ भी अच्छी मिलेगी लैपटॉप्स में, आपको कम पावर कंजप्शन होगा डेस्कटॉप्स में, आपको एक अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलेगी। तो आप आराम से जनरेशन देख के और कौन सा मॉडल है, कितनी कैश है, आप ये सब देख के अपना डिसीजन लीजिए। दोस्तों मैं एक अलग सी वीडियो भी बनाऊंगा, इंटेल और AMD का डीप comparison करूंगा कि आपको क्या डिफरेंसेस देखने को मिलते हैं और कौन सा आपको लेना चाहिए किस पर्पज के लिए। लेकिन इस वीडियो में मैंने आपको स्पेसिफिकली बताया i3, i5, i7 के बारे में, उनकी अलग अलग जनरेशंस के बारे में और आपको किस पर्पज के लिए कौन सा प्रोसेसर लेना होगा इस बारे में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर आपको पसंद आया तो इसको आप जरूर से लाइक और शेयर कीजिए। अगर आपका कोई भी सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट करना ना भूलिएगा। और अगर आपने टेक्निकल गुरुजी को भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप प्लीज इस लाल बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए रोजाना इस तरह की टेक वीडियोस लेके आता रहता हूँ। अभी के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।